Hello and welcome to the studio traders. आज का अपना ये वीडियो एक Class Recording है जिसमें हमने दो चीज़ें, दो टॉपिक के ऊपर डिस्कशन किया है। सबसे पहला तो ये है कि नेक्स्ट डे के लिए किसी भी स्टॉक के अंदर हम लोग अपना ट्रेंड किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे, उसकी एक टेक्निक होती है। इसमें हम लोग वॉल्यूम और प्राइस इन दोनों एलिमेंट्स का यूज़ करते हैं, बट बेसिक जो सबसे ज़्यादा यूज़ होगा वो वॉल्यूम का होता है। हमने इस सिस्टम के ऊपर डिस्कशन किया है जिससे कि आपको हेल्प मिलेगी और ये सिस्टम हम पब्लिश कर रहे हैं पब्लिकली, आप सभी लोगों के साथ हम शेयर करें ताकि सभी लोग इसका फ़ायदा उठा पाओ। इसको बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिएगा। हालांकि क्लास में जो बताया तो वो तो पूरा प्रोजेक्ट है, पूरे वीक हम उसके ऊपर देखेंगे, पूरे वीक हम लाइव मार्केट में उसके ऊपर भी रिपोर्ट्स लेते हैं और नेक्स्ट वीक फिर होमवर्क सबमिट होगा, फिर आगे के उसके स्टेप्स होंगे। बट अभी का ये जो वीडियो है तो क्लास की रिकॉर्डिंग है, तो आप लोग भी देखिएगा, कुछ ना कुछ ऐसे बेनिफिट आपको भी मिलेगा। दूसरी चीज़, एक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है ट्रेडर्स के अंदर कि लॉसेस को वो इंक्रीज़ होने देता है, बढ़ने देता है और प्रॉफिट्स वो कम ले पाता है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? अब देखिए, उतना बहुत ज़्यादा तो हमारी इस चीज़ के ऊपर महारत नहीं है, लेकिन जितना अभी तक हमने समझ पाया है कि इसको टैकल करने का और कोई साधन भी नहीं है कि हम आपको कोई दवा दे दें या कुछ दे दें जिससे कि ये प्रॉब्लम आपकी एक दिन में शांत हो जाए या संभल जाए। तो ऐसा तो कुछ होना नहीं है, करना सब हमको कॉन्शियसली अपने मन से ही पड़ेगा। कोई ऐसा फिजिकल एलिमेंट इसका नहीं कि हम आपको दे दें और ये सारी चीज़ें सही हो। अभी तक जितना हमें समझ में आया है कि आपको कंट्रोल रखना होगा खुद के ऊपर। जो भी एनालिसिस आप मार्केट स्टार्ट होने से पहले, इवन अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आप करोगे, उसके ऊपर आपको फिक्स रहना पड़ेगा। जहां पर आप अपना स्टॉप लॉस लगा दोगे वो स्टॉप लॉस है फिक्स रहेगा, जहां आप अपना टारगेट लगा दोगे वो टारगेट आपका फिक्स रहेगा। एक चीज़। दूसरी बात, प्रॉफिट्स को जितना होगा बीस रुपये, तीस रुपये, चालीस रुपये का है, तो या तो हम अपना टारगेट बुक करेंगे या तो लॉस बुक करेंगे, बीच में निकलने की कोई जगह नहीं होगी। अब यहाँ पर देखिए, ये आरती इंडस्ट्रीज़ का चार्ट है, हमने छः जुलाई को शेयर किया था। यहाँ पर हमने क्या लिखा था, यहाँ वॉइस नोट हमने भेजा था। आप जाओगे चैनल पर तो आपको वॉइस नोट एज it is मिल जाएगा। नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था। इसके बाद में दस बजते ही इसके अंदर इतना दस बजे, जैसे दस बजकर एक मिनट पर हमने स्क्रीनशॉट शेयर किया था। एंड इसके बाद में देखिए मूवमेंट कितना बढ़ा हुआ, प्राइस सीधे नीचे गिर गया। ये पब्लिक TELEGRAM CHANNEL है, आप लोग चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। इसके थ्रू हम समझाना क्या चाह रहे हैं कि जो आपका प्री डिफाइंड एरिया है, मान लीजिए ये अप साइड का लाइन है, इसी के पास हमने कहा था अपने एंट्रीज के कंफर्मेशन लोगे और ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। अब यहाँ पर एग्जीक्यूशंस ना करके हम थोड़ा सा लेट एग्जीक्यूशन करेंगे तो पता है क्या होता है, फिर प्राइस आपका रिट्रेस होने के लिए अप साइड की तरफ जाएगा, जिस वजह से हम लोगों हम लोग अगर एंट्री इस जगह पर लेंगे, एक होता ना कि स्टॉप लॉस छोटा कैसे, इसके लिए बहुत पेशेंस रखना रखना पड़ता है। अगर हम एक ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो इसका मतलब कि उसके पीछे के हम चार या पांच ट्रेड छोड़ देते हैं, क्योंकि किसी में होगा कि टेक्निकली हमें सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा, किसी में रिस्क रिवॉर्ड सही नहीं आएगा, कोई ट्रेड हमारे टेक्निकली भी सही है, रिस्क रिस्क एंड रिवॉर्ड भी सही है, बट हमारे एग्जीक्यूशन से पहले वो काफ़ी चल चुका है, तब हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे।
ये देखिए ये स्टॉक नहीं ज़्यादा चला है, टेक्निकली भी सही, सब कुछ सही है। अब यहाँ पर भी अगर हम लोग लेट एंट्री लेंगे, प्राइस में मान लीजिए हम 486 पर एंट्री लेंगे तो रिट्रेस होकर के इसके जो अप में जाने की संभावना रहती है वो 489.25 या 489.05 तक है, ये वहाँ तक जा सकता है। ये नहीं करना है, अपने प्री डिफाइंड एरिया के पास से ही आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो अपना। और इसका बेनिफिट क्या होता है कि अगर आप प्री डिफाइंड एरिया के पास से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो स्टॉप लॉस छोटा आएगा, प्लस आपको मूवमेंट्स बड़े मिलते हैं, वन, वन परसेंट के वन पॉइंट फाइव परसेंट इस तरह के मूवमेंट्स मिलेंगे, जिससे आपका risk and reward ratio automatic अच्छा हो जाएगा। देखिए बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स हमने यहाँ पर शेयर किए थे, बाकी ये तो 19 मई का लो। अच्छा, एक अपने मेंबर ने पूछा था कि आरती इंडस्ट्रीज़ को मार्क कैसे किया, तो उसको हमने बताया था कि नाइनटीन्थ मई का लो पॉइंट है, वही अपनी इंपॉर्टेंट कैंडल बन गया। उसके बाद में देखिए कितना बड़ा मूव आरती इंडस्ट्रीज़ के अंदर आया। और फिर देखिए ये दूसरा है, इसमें हमने एक सिस्टम बताया था अपनी क्लास में कि कैसे नेक्स्ट डे की कलर जो कैंडल फॉर्म होगी उसका कलर क्या हो सकता है, इसके एक्सपेक्टेशंस हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। अब ये शायद एच डी एफ सी का चार्ट है, इसमें रेड कैंडल फॉर्म होनी थी जिस दिन इसको श्रवण ने ट्रेड किया था। Good morning, hope taken right trade. अच्छा, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि आपको लाइव मार्केट में ही समझ आएंगे ना, तो हम बैक टेस्ट के ऊपर इतना बिलीव हमको ना डेट चार्ट्स के ऊपर इतना हमें समझ में नहीं आता है। तो हम क्लास में भी ये सारी चीज़ें बोल देते हैं कि कोई भी अगर हम एक्सरसाइज करने के लिए दे रहे हैं तो उसको बैक टेस्ट मत करो, लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो। तो ये एक चार्ट है जिसको कि लाइव मार्केट में हम श्रवण के साथ डिस्कस कर रहे थे। तो दो तरह के ट्रेड्स हमने इसके अंदर बताए थे, एक तो कि जो ठहराव है, एक 915 की कैंडल बनी, प्राइस हमारा 915 से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, वो रुका हुआ है, वहीं पर हमें कंफर्मेशंस लेने हैं और हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, तो वो थोड़ा सा रुका हुआ होगा। और जो दूसरा होता है ना जिसमें हमें कॉन्टिन्यूएशन में, जैसे यहाँ पर आप देखोगे कि प्राइस हमारा सीधे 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 गिरता चला रहा है, इसके अंदर कोई ठहराव नहीं है, ये गिर रहा है, तो ये दूसरी कैटेगरी का होगा। इसमें कॉन्टिन्यूएशन में चार्ट बन रहे हैं और क्विक डिसीजन हमें लेने पड़ते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें हम अगर आपको बोल दें, सिर्फ बोल भर दें तो इतना समझ में नहीं आएगा, बट जब आप इसको लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करोगे ना तो फिर आपको इसके बेनिफिट्स मिलेंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। फिर देखिए आगे जो मेन चीज़ है कि एच डी एफ सी के अंदर रेड कैंडल फॉर्म होनी थी, तो देखिए उसके अंदर रेड कैंडल ही बनी अगले दिन। और फिर श्रवण ने क्या कहा कि पॉसिबल हो तो हमें इस तरह का कोई चार्ट आप शेयर करो जो कि हमने बताया कि ठहराव के साथ में बना हो और उसके अंदर बड़ी मूवमेंट्स ना हुई। और फिर हमने इस तरह के स्क्रीनशॉट उनको शेयर किया जो कि हम ट्रेड कर रहे हैं। तो, तो यहाँ पर देखिए कैंडल्स आपको बिल्कुल ठहराव के साथ दिख रहे होंगे। अब इस लाइन के पास से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, तो हमने नीचे लिखा था कि इस तरह के प्राइस एक्शंस जो कि ठहराव के साथ ट्रेड करने का मौका हमें देते हैं। इस चार्ट में प्राइस एक्शंस देखिए कैसे प्राइस रेजिस्टेंस ले रहा है, वो रेजिस्टेंस ले रहा है और उसी जगह से सपोर्ट्स के ब्रेकआउट और प्राइस हमारा शॉर्ट हो गया। बड़ा मूवमेंट दिखाया था इसने भी। इस तरह के बहुत से चार्ट्स होते हैं। अब जैसे चित्रांश ने चार्ट शेयर किया था, कॉफोर्स था, डेली टाइम फ्रेम के एनालिसिस के अकॉर्डिंग क्या है ना, इसके अंदर रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए थी जिस दिन उन्होंने ट्रेड किया और रेड कैंडल ही फॉर्म हुई। अब ये सारी चीज़ें हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो भी है छोटी सी छोटी भी अगर एक्सरसाइज आपको करनी है तो उसको लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो, ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ज़्यादा अच्छी तरह से आपको चार्ट्स समझ में आएंगे। और एक वो जो होता है ना कि प्रॉफिट्स कम आते हैं और लॉसेस ज़्यादा होते हैं, उसके पीछे का एक बड़ा रीज़न ये भी होता है कि प्री डिफाइंड एरिया के पास में जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते हैं तो वहाँ से ही गड़बड़ी स्टार्ट हो जाती है।
आप महंगा स्टॉक बाई करते हो, महंगा सस्ता हो चुका होता है, उसको आप शॉर्ट करते हो तो प्राइस सीधे सीधे रिट्रेस होने के लिए ऊपर जाएगा। वो जाएगा आपके प्री डिफाइंड एरिया पर ही, लेकिन इतना बड़ा लॉस आपको वो दिखा देगा तब तक आपको बाहर निकलना पड़ेगा। जैसे आप बाहर निकलोगे प्राइस सीधे अपने रास्ते चला जाएगा। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और जिस सिस्टम, जिस स्ट्रेटजी को आज के दिन हम डिस्कस करेंगे उसको बहुत अच्छी तरह से देखिएगा। और अगर वो सिस्टम अच्छा लगता है तो आप उसको भी अपने फ्रेंड सर्कल में हो सके तो शेयर करने की कोशिश करना ताकि और लोगों तक ये चीज़ पहुँचे। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। लास्ट वीक हमने आप लोगों को एक एक्सरसाइज दी थी करने के लिए, जिसमें कहा था कि रैंडम आप लोग, रैंडम इन द सेंस कि आप अपनी तरफ से स्टॉक्स उठाओगे और उसके ऊपर मार्केट स्टार्ट होने से पहले अपनी रीडिंग करोगे और रीडिंग करके आपका जो भी व्यू उस दिन के लिए रहने वाला है अपना वो व्यू हमें नोट करके आप सेंड कर दोगे मार्केट स्टार्ट होने से पहले। और इसके बाद में हमें पूरी मार्केट, रनिंग मार्केट में हमें ये चीज़ देखनी है कि आपके एनालिसिस जो आपने मार्केट स्टार्ट होने से पहले एक्चुअली की थी उसने कितना आपको सही साबित किया। करीब दो तीन बार हमने ये चीज़ आप लोगों को रिपीट की थी कि नेक्स्ट वीक के लिए यही काम करना है, फिर भी कुछ लोगों को समझ में नहीं आया था कि एक्चुअली होमवर्क क्या है। तो उसको भी जब फ़ोन कॉल वगैरह पर डिस्कशन हुआ तो सारी चीज़ें क्लियर हो गई थी। तो लास्ट वीक हमने कुछ नहीं किया था, कुछ भी नहीं किया था। हमने सिर्फ आपको चार पांच चार्ट्स आप लोगों के सामने उसको ओपी के, बीटीसी के, इन सब के चार्ट्स हमने उठाया था, उसको रीड किया था और रीड करके हमने दिखाया था कि कैसे रीड करना है और लाइव मार्केट में कैसे आप उसकी प्रैक्टिस करोगे। तो पूरे वीक काफ़ी ठीक ठाक प्रैक्टिस भी की गई है, हमें चार्ट्स भी शेयर किए गए हैं। सिर्फ हमने रीडिंग आप लोगों को जो बोली थी करने के लिए, सिर्फ वही रीडिंग ही अपना काम था। अब एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। अभी तो देखिए फिलहाल ओपी का ये जो चार्ट चल रहा है इसको हम लोग थर्टी मिनट पर लगा देते हैं। क्या हो सकता है अभी मार्केट के अंदर, ये चीज़ हम लोग देख लेंगे और मज़ा आएगा। सिर्फ क्या है ना, एक कॉमन सेंस यूज़ करो, देखो, समझने की कोशिश करो कि प्राइस में कहाँ से मूवमेंट्स आ सकते हैं, प्राइस किस जगह पर कैसा रिएक्ट कर रहा है, क्या हो रहा है। अपनी तरफ से एक पॉसिबिलिटीज़ हम लोग लगाते हैं, बाकी करना नहीं करना वो मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। अभी पता है हमको क्या लग रहा है, हमें ऐसा लग रहा है कि ओपीयूएसडीटी अभी हमारे इस वाले स्विंग को ब्रेक करके नीचे की तरफ जाएगी। एक्चुअली ऑलरेडी ये सपोर्ट तोड़ चुका है, ब्रेक हो चुका है। अब क्या एक ब्रेकआउट, एक रिट्रेसमेंट, और रिट्रेसमेंट के बाद अब लग रहा है कि प्राइस हमारा नीचे की दिशा में जाना चाहिए। वापस अगर प्राइस हमारा इस वाली लेवल के नीचे आया तो ये नीचे की तरफ गिर जाएगा। इसको 1.2209 के नीचे ये मूवमेंट आपको दिखाएगा। और टारगेट्स कौन से रहेंगे, 1.82 या ओपीयूएसडीटी डाउन साइड की तरफ की मूवमेंट हमें एक्सपेक्टेड है कि हो सकता है। तो डाउन साइड की तरफ आपको ओपीयूएसडीटी भी गिरेगा, इस वाले लेवल के नीचे अगर वापस से आए तो नीचे की तरफ चला जाएगा। एक चीज़ यहाँ पर आप देखो, नॉर्मली हम लोगों ने जो देखा है, अगर ग्रीन कैंडल बन रही होती है ना, तो अक्सर आपका जो व्यू होगा ना, सबकॉन्शियसली आप जो व्यू बनाते हो उसके अंदर वो बाई का होता है, भले ही वो सही हो या गलत। अगर ग्रीन कैंडल बन रही है तो आप देखो कि ज़्यादातर चार्ट्स के ऊपर आप बाइंग का व्यू बनाते हो, और किसी भी मार्केट में किसी भी चार्ट के ऊपर आप एनालिसिस करने जा रहे हो और उसमें red candle, currently red candle बनी है, तो आपका जो व्यू उसके अंदर बनेगा वो ऑटोमेटिक सेल का बन जाता है। इस चीज को देखो, जो कैंडल फॉर्म हो रही है इसको छोड़ दो, जाने दो, हमें नहीं देखना है, इस कैंडल को देखना ही नहीं है कैसी बन रही कैसी क्या नहीं, हमें मतलब नहीं है। हमें ये देखना है कि जो रनिंग कैंडल्स हैं, सॉरी प्राइस की जो मूवमेंट्स हैं, अभी जो प्राइस जिस जगह पर है वहां पर क्या हो रहा है। तो सिंपली देखिए प्राइस क्या कर रहा है ना, अपने हाइस को नीचे की तरफ शिफ्ट करना है और लो को ब्रेक कर दिया है ना, lower low, lower high, again lower low. Long prospective से देखोगे तो ये वाला स्विंग तो नहीं जाना चाहिए। और प्राइस तो ओपी को भी हम लोगों ने रीड किया ये इसलिए कि मार्केट क्लोज होते होते देख लेते हैं जितनी भी कैंडल्स बनेगी क्या मूवमेंट होता है, क्योंकि अपने अकॉर्डिंग ओपी को भी नीचे की तरफ गिरना चाहिए। बीटीसी के क्या हाल चाल है, ये इंडिसीजन के मोड में है, अभी एक पूरा साइडवे मूवमेंट है। हो सकता है यूएसडी भी आपका एक तरह का साइडवे मूवमेंट अभी थोड़ी देर तक दिखा दे, जो ग्रीन कैंडल भी ना इसके अंदर ही अंदर मार्केट घूमती रहे यहाँ, अगर मूवमेंट नहीं हुआ, अदरवाइज डाउन का तो हम लोग देख ही रहे हैं कि इसको नीचे की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। तो इतना लेकर के चलेंगे। बाकी एक तो टारगेट हमने आपको जो बता ही दिया है, और जो दूसरा होगा इसका जस्ट हाफ कर देते हैं कि अगर नीचे की तरफ आया तो ये यहाँ तक तो आना ही चाहिए, है ना। बाकी ये दो टारगेट है, ठीक है। इस चीज़ को देखिएगा, क्लास खत्म हो जाने के बाद भी ओपी को निकालिएगा, और जो मार्किंग हमने की है दो सौ नौ, वन नाइन्टी फाइव और वन एटी थ्री, ये स्क्रीनशॉट ले लो और इसको देखो क्या होता है, ठीक है ना। ये काम करिएगा। नेक्स्ट वीक सिर्फ इस एक एक्सरसाइज को आप प्रैक्टिस करोगे, सब लोग इस चीज को देखिए। Lower time frame volume breakout, इस स्ट्रेटजी के अंदर होता क्या है, सिंपली हम लोग एक चीज देखते हैं कि एक दिन में अगर प्राइस हमारा कहीं ना कहीं मूव कर रहा है, ओके, लाइक एक तो ये हो गया। अब इसकी वॉल्यूम, इसको थोड़ा सही से समझिएगा। ये जो ट्रेंड होता है ना, प्राइस किसी भी दिन आपका या तो अप ट्रेंड में होता है या डाउन ट्रेंड में होता है। एक कंडीशन ये होती है, कभी-कभी आप देखोगे कि 9:15 की कैंडल इतनी बड़ी बन जाती है कि पूरे दिन मार्केट फिर उसके बाहर निकल ही नहीं पाता, पूरे दिन प्राइस उसके बाहर नहीं निकल पाएगा आपका, उस रेंज के अंदर ही रह जाएगा। तो इसको हम लोग साइडवे बोलते हैं। प्रीवियस डे से अगर हम लोग कंपेयर करेंगे तो हो सकता है प्रीवियस डे के ऊपर में जाकर के 9:15 ने अपनी क्लोजिंग दी हो, प्रीवियस डे से हमें कंपेयर नहीं करना, हम करंट मार्केट का लेकर के चलेंगे। और अगर करंट मार्केट का लेकर के चलेंगे तो इस तरह के अगर चार्ट आपके पास कोई आएगा तो आप उसको इग्नोर कर दोगे, छोड़ दोगे, हम वो नहीं देखते, मेरे लिए इनवैलिड है। तो या तो प्राइस आपका अप ट्रेंड में रहेगा या डाउन ट्रेंड में रहेगा, सिंपल सी चीज। अब इसमें अगर आप देखोगे तो देखिए प्राइस ने क्या किया, एक यहाँ पर लो लगाया है और यहाँ अपना इसने एक हाई लगा दिया और मार्केट फिर पूरे दिन उस रेंज के अंदर रही है। अब वॉल्यूम का क्या होता है, देखिए यहाँ पर इस पूरे ट्रेंड के दौरान लो से हाई, इस ट्रेंड के दौरान कोई ना कोई एक कैंडल ऐसी होगी, कोई भी एक कैंडल, शुरुआत की जो 915 की कैंडल होती है ना, शुरुआत की कैंडल, उसको छोड़ देना होता है, ठीक है ना, उसको छोड़ दीजिएगा। 915 की कैंडल को छोड़ करके पूरे अप ट्रेंड में कोई ना कोई एक ऐसी कैंडल होगी जिसकी वॉल्यूम सबसे ज्यादा। इस तरह से आपको एक मूवमेंट मिलेगा। अब हम क्या देख रहे हैं कि प्राइस ने लो और ये हाई लगाया और इस दौरान ये वाली जो कैंडल है ना, इसकी वॉल्यूम सबसे ज्यादा है। हम इस पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। अब इसके बाद जितनी भी कैंडल्स हमारी बन रही हैं, इसमें कोई ना कोई एक कैंडल ऐसी होगी जिसकी वॉल्यूम हो सकता है इस वॉल्यूम का ब्रेकआउट कर दे। समझिएगा इसको, ये वाली जो अपनी कैंडल है, ये वाली, इस प्राइस में जितनी वॉल्यूम आ गई है, हो सकता है आगे चल करके यहाँ पर जितनी भी जितना भी प्राइस हमारा बना है ना, इसमें जो वॉल्यूम्स आ रही हैं, यहाँ पर आई हुई वॉल्यूम हो सकता है आपकी इस वाली वॉल्यूम का ब्रेकआउट कर दे। ऐसा हर चार्ट में आप नहीं देखोगे, लेकिन कोई कोई चार्ट आपको ऐसे दिखाई पड़ेंगे जिसने कि एक ट्रेंड के दौरान में तो वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट किया ही है, लेकिन सेम डे ट्रेंड बन जाने के बाद में जो दोबारा से मार्केट हमारी फॉर्म हो रही है, जो दोबारा से मार्केट बन रही है, उसमें वापस से वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो जाए। कोई हैंड राइज नहीं, पहले कॉन्सेप्ट हम पूरी तरह से क्लियर कर लें, उसके बाद में समझिए इसको। ये हो गई वॉल्यूम, समझ रहे हैं ना? फिर से हम समझें कि प्राइस ने एक लो टू हाई लगाया। इस पूरे ट्रेंड के दौरान 915 की कैंडल को छोड़ करके जिस भी कैंडल की वॉल्यूम सबसे ज्यादा, हम उसका हाई लो मार्क कर लेते हैं। अब हमें क्या चाहिए, सेकंड हाफ। सेकंड हाफ का मतलब 12 बजे के बाद नहीं, जो पूरा ट्रेंड बन जाने के बाद में जो सेकंड इनिंग्स स्टार्ट, स्टार्ट होती है, सेकंड चैप्टर जो बनता है, उसमें हमें चाहिए ज्यादा वॉल्यूम। कौन सी कैंडल से ज्यादा है? इस वाली कैंडल से ज्यादा की वॉल्यूम चाहिए। अब जिस दिन आपको वॉल्यूम के इस तरह के स्ट्रक्चर्स मिल जाएं और प्राइस आपका बुलिश है, नेक्स्ट डे आप उस स्टॉक के अंदर बाइंग करते हो। अगर सेम चीज आपको डाउन ट्रेंड में दिखे, क्योंकि अप में जाते हुए, डाउन में जाते हुए मार्केट ने यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कर दिए, अब एक ट्रेंड लग गया। अब इस ट्रेंड के बाद में जितनी भी प्राइस हमारे बन रहे हैं, इसके अंदर जितनी वॉल्यूम आ रही है, उन वॉल्यूम्स में से कोई अगर एक ऐसी वॉल्यूम हमको मिल जा रही है जिसमें प्रीवियस वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो जा रहा है, तो नेक्स्ट डे हम लोग शॉर्ट साइड का अपना व्यू रखते हैं। इतनी सी चीज याद रखना, बहुत कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत है नहीं। सिर्फ दो चार ड्राइंग्स और आर्ट्स के थ्रू हमने आपको ये चीज समझा दी, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया। ऐसा क्यों होता है? अप में चला गया, सेकंड में आकर के वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए, नेक्स्ट में बाइंग क्यों करनी है, कोई मतलब नहीं। जरूरी क्या है, हमें नेक्स्ट डे करना क्या है, इस चीज को बस समझ लो। समझ गए ना? नेक्स्ट डे के लिए हमारा एक जो व्यू होता है मार्केट बन जाने से पहले ही क्लियर होता है। अगर प्राइस में डेली टाइम फ्रेम पर आपको एक अप ट्रेंड दिख रहा है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं और सेकंड में आकर के प्राइस ने वॉल्यूम के ब्रेकआउट कर दिए, प्रीवियस इस वाली वॉल्यूम से ज्यादा के ब्रेकआउट यहाँ पर हो गए हमारे, तो नेक्स्ट हम लोग बाइंग करेंगे। और अगर हमारा प्राइस नीचे की तरफ गिरा है और यहाँ पर ये हो गया साइडवे, और ये जो साइडवे मार्केट, साइडवे मार्केट है, इस मार्केट में इस जगह पर हुई वॉल्यूम के ब्रेकआउट वापस से हो जाए, यहाँ से ज्यादा वॉल्यूम आ गए, तो फिर नेक्स्ट डे के लिए हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। सिंपल सी स्ट्रेटजी, लेकिन काम करने जाओगे ना आपको मजा आ जाएगा इसके अंदर। एग्जांपल लीजिए इसके, हाई यहाँ पर कौन सी कैंडल है, नौ पंद्रह की कैंडल और ये नौ बीस की कैंडल है। इसके बाद में हम्म, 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 यहाँ से लेते हैं ना ये वाला नौ पैंतीस, और ये शुरुआत की नौ पंद्रह की कैंडल छोड़ देनी है। अब ये हाई बना और ये लो बना, हाई और लो, ये वाली कैंडल उठा लीजिए। एक चीज और देखिए, अभी चार्ट देख करके याद आई, नाइन फिफ्टीन की कैंडल तो आप छोड़ोगे ही छोड़ोगे। दूसरा, ये जो कैंडल आपका हाई लगाएगी और जो कैंडल आपका लो लगाएगी, ये कैंडल भी नहीं लेनी है। जिस कैंडल ने हाई लगा दिया और जिस कैंडल ने लो लगा दिया, ये भी कैंडल नहीं लेनी है। ये दो कैंडल छोड़ देंगे। अब ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अब ये आठ में से जिस भी कैंडल की वॉल्यूम सबसे ज्यादा वो आप कर लोगे मार्क, जैसे कि ये वाला हम ये मार्क कर लेंगे। अब क्या होगा, हमें सेम डे, जैसे यहाँ पर देखिए इतनी वॉल्यूम आ गई, अब हमें सेम डे चाहिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, पूरे दिन नहीं हुए। प्राइस क्या किया, उसी रेंज के अंदर है क्या, और हमें क्या चाहिए था, सेम डे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। अगर ऐसा हो जाता तो नेक्स्ट डे फिर हम लोग आरती इंडस्ट्रीज के अंदर शॉर्ट सेलिंग का अपना व्यू रखते। जब जब आपको मौका मिलेगा आप आरती इंडस्ट्रीज को अपने लेवल पर उठा करके शॉर्ट कर दोगे। ये बहुत रेयर सेटअप होता है, आपको जिस भी स्टॉक में मिल जाएगा ना, आपको अब वो दिन बना देता है। इस वाली कैंडल को नहीं लेंगे, इस कैंडल को नहीं लेंगे। अब इन दो कैंडल्स के बीच में जो भी कैंडल हमारी आएगी हम उसको उठा लेंगे, जैसे कि ये वाली कैंडल आ गई अपनी, ये आई है, यानी कि ये वाली जो वॉल्यूम है, प्राइस ने क्या लगाया अपना डाउन ट्रेंड, और यहाँ पर जो अपनी इंपॉर्टेंट कैंडल निकल के आ रही है वो ये वाली, और इस कैंडल का ब्रेकआउट कर दिया इस वाली कैंडल ने, और प्राइस ने लगा दिया है डाउन ट्रेंड, और यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के भी हो गए ब्रेकआउट। नेक्स्ट शॉर्ट सेलिंग, गिर गई मार्केट। जितना सिंपल है ना देखने में, उतना ही सिंपल काम करने में है। अभी कहाँ से सेलिंग होगी, क्या देख करके सेलिंग करेंगे, एक एक करके one by one, step by step. अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझ, बाकी कंफर्मेशन जो भी होंगे, एस एल, एंट्री, टारगेट, ये सारी चीजें धीरे धीरे करके बता देंगे। बाकी जिनको हम पहले बता चुके हैं आप लोगों को तो मालूम है कि अपना प्री डिफाइंड एरिया होगा और उस प्री डिफाइंड एरिया के पास में सब, सब कुछ करना होगा। ये देखिए फिर से समझिए, हाई से लो लगा अपना। इस पूरे ट्रेंड में आप जिस कैंडल ने हाई लगाया, जिसने लो लगाया, उस कैंडल को छोड़ दो, बाकी यहाँ से लेकर के और आगे तक जितनी भी कैंडल हमारी बन रही ना, हम उन सबको मार्क कर लेंगे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो देखिए इसकी वो ये जो कैंडल बन रही ना, यहाँ पर वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है। अब देखिए इसका ब्रेकआउट हमारे इस वाली कैंडल ने कर दिया और प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा उस दिन, मतलब कि नेक्स्ट डे हम लोग क्या करते हैं ना, शॉर्ट सेलिंग। कोई इंडिकेटर यूज नहीं करना है, कोई इसके अंदर आपको थर्ड पार्टी कंफर्मेशन नहीं, कुछ नहीं, सारा काम मैनुअल। लो हाई, ये वाली कैंडल अपनी बन रही है, सबसे ज़्यादा वॉल्यूम इसके अंदर है। नहीं, उस दिन वॉल्यूम के ही ब्रेकआउट हुए क्या? नहीं हुए, नहीं हुए। इसकी 925 की कैंडल 85 है और ये 83 है, नहीं हुए।
कुछ नहीं, आगे बढ़िए। एंजल वन नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल है ये, इसका जो लो हमारा बन रहा है सत्रह इक्यावन साठ का है और ये सत्रह इक्यावन पैंसठ का है, मतलब कि ये ज़्यादा है, ठीक है। हाई और लो, इस वाले को तो लेंगे नहीं हम, हम किसको उठाएंगे जो यहाँ तक होगी। और हमें क्या चाहिए, इस वाली कैंडल से ज़्यादा वॉल्यूम चाहिए। जिस कैंडल ने हाई लगाया और जिसने लो लगाया, इन कैंडल्स को हम लोग मार्क नहीं करेंगे, इन कैंडल्स को मार्क नहीं किया जाएगा। इसके बीच में जितनी कैंडल्स बन रही ना, इसमें सबसे हाई वॉल्यूम उठा लेंगे हम लोग। तो एक तो ये काम हो गया। अब देखना ये है कि हमें इस वाली कैंडल से ज़्यादा क्या वॉल्यूम में फ्यूचर में दिख रही हैं, मतलब जो कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, अब हम लोग इस वाली कैंडल को ले सकते हैं, लेकिन इससे पहले नहीं लेंगे। समझ रहे हैं, इसमें कंफ्यूजन, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत हो जाइएगा। फोर पॉइंट का होगा, सिर्फ फोर पॉइंट का।
नहीं अभी तो नहीं आया वो आप बता रहे थे ना कि नेक्स्ट वीक आएगा।
तो क्यों उसके लिए परेशान मत होइए ना, सिलेबस हम शेयर करेंगे तो पूरे ग्रुप में, सारे पूरे ग्रुप में हम शेयर करेंगे, हम आपको या किसी को अलग से नहीं करेंगे।
नहीं आपको
अभी कहीं पर भी कोई मेल वगैरह भी हमने शेयर नहीं किया है, ना ही हमने सिलेबस शेयर किया है।
ठीक है जी।
जब शेयर करेंगे तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे।
हाँ जी हाँ जी।
म्यूट कर लीजिए, माइक म्यूट कर लीजिए अपना। क्या था, हेमंत चेक सन फार्मा सिक्स जुलाई, सन फार्मा देखिए वो भी तो नीचे गिरता चला जा रहा है, उतने पीछे क्यों चले गए हेमंत? अच्छा हाँ छः जुलाई, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैं लगा सोलह जुलाई आप बोल रहे हैं। नाइन फिफ्टीन लो हाई, ओके, ये वाली कैंडल अपनी बन रही है जिसने सबसे ज़्यादा वॉल्यूम लगा, इसका ब्रेकआउट हमें चाहिए। हाँ है ना, ये देखिए इस वाली कैंडल का इसने कर दिया है। ये कौन सी कैंडल नाइन फिफ्टीन है, नहीं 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 नहीं, नहीं गड़बड़ है। हाई लगा है और यहाँ पर आपका लो लगा है, ये लो में है, डाउन ट्रेंड में है, ये डाउन ट्रेंड में है आपका। जो जिस कैंडल ने हाई लगाया है हम उसको छोड़ देंगे, जिसने लो लगाया उसको छोड़ देंगे, बीच की कैंडल हमारी बन रही है ये वाली, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगी। अब इसका ब्रेकआउट हमें पूरे दिन के लिए चाहिए, नहीं हुआ, कहीं नहीं हुआ है, है ना। नेक्स्ट मार्केट नीचे गई लेकिन ब्रेकआउट उस वॉल्यूम का नहीं हुआ है, तो हम नेक्स्ट डे के लिए डायरेक्शन नहीं निकाल सकते यहाँ से। अभी जो कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग उसका है ना, देखिए एंजल में सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम लोगों को मिला एंजल वन में, यहाँ हाई और लो एक दो तीन चार, सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल कौन सी है, ये वाली, इसका ब्रेकआउट हो गया ये, और प्राइस का डाउन ट्रेंड, वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया, प्राइस ने डाउन ट्रेंड दिखाया। नेक्स्ट है शॉर्ट सेलिंग, और इसके पहले भी हम लोगों ने कौन सा स्टॉक देखा था, आरती देखा था, आरती था, अडानी था। क्या है, हाई से लो, इसने क्या लगाया, एक डाउन ट्रेंड लगाया। डाउन में सबसे इंपॉर्टेंट वॉल्यूम हमारी कौन सी बन गई, ये वाली। अब इस वॉल्यूम का ब्रेकआउट किसने कर दिया, जिस कैंडल ने लो लगाया इसके बाद से यहाँ पर देखिए वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए, है ना। तो प्राइस हमारा डाउन में है और वॉल्यूम से ब्रेकआउट हो गया। नेक्स्ट है शॉर्ट सेलिंग, और उठा लीजिए आप Amara Raja battery, Ambuja cement, Angel One हो गया है, अपोलो हॉस्पिटल ले लीजिए, छः नाइन फिफ्टीन।
लो और ये बन गया आपका हाई। सबसे ज़्यादा वॉल्यूम कौन सी है? ये वाली। क्या इस वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो रहा है? सेम डे नहीं हो रहा है, है ना? कुछ नहीं करेंगे नेक्स्ट डे, कुछ नहीं करना। ओके शिवाजी माइक म्यूट कीजिए अपना। अनुपम जी एक सेकंड, शिवाजी माइक म्यूट कीजिए।
हाँ सर।
शिवाजी हाँ, क्या क्वेश्चन क्या था आपका?
सर आ, हमने जो देखा कि एंजल में अब तो फर्स्ट लेग ले रहे हैं हम लोग।
ठीक है।
ठीक है, डाउन डाउन ट्रेंड और सन फार्मा जो आपने थोड़ी देर पहले देखा तो उसमें आ, शायद अपने सेकंड लेग को मार्क किया था।
सन फार्मा में क्या हुआ देखिए, सन फार्मा जिस दिन हमने मार्क किया इस दिन ये अप साइड में गया है या डाउन में गिरा है?
मतलब सर ओवरऑल डे का परफॉर्मेंस देखना है।
ओवरऑल
ओवरऑल डे का परफॉर्मेंस देखना है कि स्टॉक अप में गया है या डाउन में।
हाँ बताइए क्या है, डाउन में है या अप में है?
जी सर। पहले तो अप में गया, फिर सेकंड
नहीं एक होगा ना, या तो वो गिरा ही होगा या ऊपर ही गया होगा।
गया है सर।
गिरा है ना,
हाँ सर।
तो इसलिए हमने क्या किया कि जहां पर हाई लगा और जहां पर लो लगा हमने उसको मार्क कर लिया। अब यहाँ पर हमने याद होगा अभी जब हमने सबसे पहले मार्क किया था तो हमने सबसे पहले ये और इसके बाद में फिर ये मार्क किया था,
जी।
है ना। फिर हमने देखा हमने जिस कैंडल को लो मार्क किया था एक्चुअली उस कैंडल का लो सबसे लास्ट वाली कैंडल ने तीन बजकर बीस मिनट की कैंडल ने तोड़ दिया था,
हाँ सर। जी।
है ना। तो फिर हमने क्या किया ना, हाई तो हमने सेम रखा बट लो को यहाँ पर मार्क कर लिया, लो को यहाँ कर दिया,
अच्छा सर। जी सर, क्लियर हो गया।
है ना। तो इस वजह से ये हमने सेकंड जो पार्ट है ना उसको मार्क किया था।
जी सर।
और फिर यहाँ पर जो वॉल्यूम है इसका ब्रेकआउट ही नहीं हुआ तो आगे फिर मार्किंग ही नहीं की।
ओके सर।
अभी समझ गए ना?
जी सर, थैंक यू।
हाँ बस नहीं बस और उठाइए जितने भी स्टॉक्स हैं। टाटा मोटर तो लास्ट टाइम बहुत बहुत ये मैंने लगा दस परसेंट तक लगभग चला था, नौ या दस परसेंट तक इसने मूव दिखाया था, लो से लेकर के हाई तक। ये तो पाँच परसेंट है, नहीं ये नहीं था, फिर टाटा नहीं था, कोई और स्टॉक था। अब देखिए टाटा मोटर को देखते हैं हम लोग, लो हाई, यहाँ पर देखिए सबसे पहली वाली कैंडल को लेंगे नहीं, लास्ट वाली कैंडल को लेंगे नहीं। इन सारी कैंडल्स के बीच में सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम को दिख रही है वो इस वाली कैंडल की दिख रही है, ये वाली जो कैंडल है। और इसके बाद में फिर जो हमारी दो बजकर दस मिनट की कैंडल है इसका ब्रेकआउट कर दिया गया है दो बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल से। क्लियर है? और प्राइस का ट्रेंड क्या था? अप में। नेक्स्ट डे सिर्फ हम लोग अप ट्रेंड ही देखेंगे, शॉर्ट सेलिंग करेंगे नहीं।
जी सर। और सर अगर ये वॉल्यूम बेयरिश कैंडल में ब्रेकआउट दे फिर भी नेक्स्ट आप ट्रेंड ही देखेंगे।
सिंपल सी चीज़। फिर फिर भी हाँ,
जी सर, ठीक है।
जैसे कि अप में क्या है, यहाँ पर तो ग्रीन कैंडल आ गई है, हो सकता है ये वाली कैंडल आपकी रेड होती,
जी जी।
लेकिन रेड कैंडल भी है और इसने वॉल्यूम का ब्रेकआउट कर दिया, तो फिर नेक्स्ट टाइम देखेंगे अप में ही।
जी सर।
अभी तक देखिए जितने भी एग्जाम्पल लिए तो जिस तरह की अपनी एक्सपेक्टेशन उसी तरह का मूवमेंट हुआ। हो सकता है इन फ्यूचर आपके पास कुछ ऐसे चार्ट्स हैं कि यहाँ पर वॉल्यूम के भी ब्रेकआउट हो गए, प्राइस, अ, प्राइस अप ट्रेंड में भी है, बट अगले दिन वो गिर गया, गिर गया तो गिर गया, फिर उस दिन हो सकता है या तो एसएल जाएगा।
हाँ, मार्केट है सर।
लेकिन ज़्यादातर टाइम आप देखोगे कि नेक्स्ट डे के लिए आपका मूव जो होता है ना वो क्लियर हो जाता है। अगर बाई करना तो फिर वो बाई होता है। अच्छा, बाई अभी जैसे हमने बताया ना कि आपका प्री डिफाइंड एरिया कौन सा है, आप अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस कैसे ले रहे हो, आप स्टॉप लॉस कहाँ पर लगा रहे हो। अभी आप तो फिलहाल आपकी तो ये फर्स्ट क्लास है, बाकी आपसे पहले जो है उनको स-, मतलब, अ, इससे पहले हम बता चुके हैं कि प्री डिफाइंड एरिया कैसा है, रीडिंग कैसे होगी, एंट्रीज किस तरह से लेनी है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कैसे होगा, ये सारी चीज़ें हम बता चुके हैं।
हाँ सर। हाँ, मेरा तो आज।
तो आपका एक तरह से फर्स्ट, तो आप उसको कुछ भी मत देखना, सिर्फ नेक्स्ट डे के लिए अपनी एक, अपना एक व्यू बना करके रखना और रीडिंग करना,
जी सर।
ठीक है, इतना सा काम करना।
ठीक है। जी sir, thank you.
Okay, Ghanshyam Bharti Airtel 6 जुलाई का, ओके भारती देख लीजिए, भारती एयरटेल 6 जुलाई। घनश्याम माइक म्यूट करिए अपना, घनश्याम माइक म्यूट करिए। घनश्याम हम्म,
सर एक स्टॉक है वो
हम्म,
इसमें सर फाइव मिनट टाइम। हाँ, ये सर डाउन ट्रेंड में था सुबह से लेके करीबन
हाँ, इसमें ब्रेकआउट हो गया।
से, यस सर।
हम्म, ब्रेकआउट हो, कोई भी कैंडल इसने ब्रेकआउट कर दिया। नेक्स्ट शॉर्ट,
हाँ, इसमें सर लो कौन सा लेंगे? बेसिकली सर जो नेक्स्ट कैंडल है ग्रीन वाला शायद उसका प्राइस लो है सर।
हम्म, तीन पंद्रह की कैंडल का जो लो है पा four three two zero, four two nine zero, हाँ पंद्रह बीस पैसे का फर्क है। ये वाली कैंडल है अपनी
हाँ तो सर यहाँ पे नहीं वैलिड हुआ सर,
four three point two zero, four three और ये फोर टू, हम्म, ये वाली कैंडल है।
तो ये इनवैलिडेट हो गया ना सर। अगर पीछे वाला लो रहा था तो शायद ये हम, हम नेक्स्ट डे के लिए सेलिंग के लिए रख लेते सर इसको।
सही, सही, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं।
ओके।
यहाँ पर इम्पोर्टेंट कैंडल ही यही बन रही है जिसको अभी हम लोग ब्रेकआउट के लिए देख रहे थे ना, तो इम्पोर्टेंट कैंडल ही यही बन रही है। नहीं, यहाँ पर कुछ नहीं, नेक्स्ट डे के लिए कोई मूव नहीं। बाई, हाँ, बाई लेकर के चलेगा क्योंकि डेली टाइम फ्रेम पर आपको डिक्रीजिंग दिख रही है।
हाँ यही सर। हाँ मतलब आज के कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम कोई व्यू ही नहीं ले पाएँगे सर इसमें।
नहीं, इसके अकॉर्डिंग नहीं, इसमें कोई भी नहीं आएगा।
अगर सर ये second last candle green candle अगर कम होती, मतलब लोअर पहले वाले प्लग जाता तो हम आ, सेलिंग का व्यू लेते।
हम्म, हाँ, तब ले लेते, तब ले लेते।
सर एक चीज और इसमें, जैसे हमने अगर जैसे हम लोग ट्रेंड करना, मतलब हम लोग इधर की ओर देखना है डाउन ट्रेंड या अप ट्रेंड, तो हम लोग ऐसा देख सकते हैं कि मतलब हमने चूंकि डे क्लोज होगा तो हमें पता चलेगा कि बेयरिश कैंडल बना है या बुलिश कैंडल बना पूरे डे के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो अगर बुलिश कैंडल बना है तो हम लो टू हाई मार्क करके फिर देखें, और अगर बेयरिश ऐसा नहीं।
नहीं, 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 ऐसा नहीं होगा। नहीं,
हाँ।
अभी ही एक एग्जांपल हमने देखा था, हमारा अंदर से मन किया था कि इसको डेली टाइम फ्रेम पर आपको दिखा दें, हम शायद भूल गए उसको। अंबुजा सीमेंट था, एंजल वन था, अभी दिखाते हैं, रुकिए रुकिए दिखाई देते हैं आपको। हम्म, ये वाली नहीं है, आरती है, इसने भी रेडी बनाया होगा। अडानी, अडानी ने भी रेडी बनाया है। अमरा राजा बैटरी। अब ये देखिए, ये नौ पंद्रह की कैंडल है, नौ पंद्रह की कैंडल की ओपन प्राइस और थ्री ट्वेंटी फाइव का क्लोज प्राइस डाउन में है ना,
यस
तो डेली टाइम फ्रेम पर तो ये रेड होनी चाहिए।
यस यस।
डेली टाइम फ्रेम पर रेड है ना,
हम्म यस सर
बट ट्रेंड तो अपसाइड में है। जो आपने क्वेश्चन किया कि डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग देख लें, अगर रेड है तो हम लोग डाउन में कर दें और ग्रीन है तो अप में कर दें। यहाँ पर देखिए आपको जवाब मिल गया होगा शायद,
हाँ हाँ
है ना। तो लोअर टाइम फ्रेम पर आपको ये हरकत करनी पड़ेगी।
बेसिकली हम सर स्विंग ड्रॉ कर लेंगे और फिर देखेंगे।
हम्म हाँ हाँ।
और सर अडानी का जो आपने बताया सर वो नाइन फिफ्टीन के कैंडल में मतलब ऑलमोस्ट वो साइडवेज होके चल रहा था बहुत देर तक।
हम्म जहाँ पर टूट गया
आ, ये देखेंगे सर तो नाइन फिफ्टीन के कैंडल मतलब ऑलमोस्ट हाँ बहुत देर बाद टूटा सर ट्वेल्व थर्टी का।
है ना, टूट गया। हम्म
हाँ हाँ। तो चूँकि आपने शुरू में कॉन्सेप्ट बताया कि अगर साइडवेज रहेगा तो हम छोड़ देंगे, तो अगर थोड़ा सा भी ब्रेक होता है तो सर फिर हम देखेंगे उसको।
हाँ, फिर लो चेंज हो जाएगा ना, टेक्निकली लो तो चेंज हो गया।
हाँ yes, okay thank you.
Okay, उसको देखिएगा, है ना। क्वेश्चन आंसर जितने भी डाउट वगैरह उसको तो क्लियर कर ही लीजिए। बाकी ब-, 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 छोटा सा सिंपल सा सिस्टम है, लेकिन जब आप काम करने जाओगे ना तो बहुत हेल्प कर देगा आपकी। जो प्रॉब्लम होती है, बाई करें, सेल करें, क्या करें पता नहीं। तो ये छोटी छोटी जो टेक्निक्स मिल रही ना, इसके थ्रू आप जब काम करोगे तो आप, आपका जो एक, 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 एक टेक्निकल प्रोस्पेक्टिव है वो स्ट्रांग होगा, और कुछ नहीं होगा। एक टेक्निकल आपका प्रोस्पेक्टिव स्ट्रांग हो जाएगा उससे, जिससे कि रीडिंग आपकी और बेहतर हो जाएँगे। और अभी हमने क्या बताया, हो सकता है जो सिस्टम हम आपको बता रहे हैं आज के लिए हो सकता है आपको बाई दिख रहा हो, लेकिन मे बी चांस है कल गिर जाए, गिर जाए तो गिर जाए। तो बहुत अपने अंदर से ही मार्केट स्टार्ट होने से पहले मत मान लेना कि उसको रेड बनना ही होगा। रेड नहीं बने तो फिर रिग्रेट करने लगे, अरे हमें तो कुछ आता ही नहीं, हमें पता नहीं क्या है, अपनी तो किस्मत ही खराब है, जो जनरली आता है ट्रेडर्स के अंदर कि हमसे नहीं हो पाएगा और पता नहीं सब लोग तो कर लेते, हम ही से नहीं हो पाता। ये सब मत सोचो, मार्केट है चलने दो, हमारे अकॉर्डिंग ऐसा होना चाहिए, ठीक है। शॉर्ट के मौके मिलेंगे करेंगे, तो बाई हो रहा तो हो जाने दो ना। एक चीज और इंपॉर्टेंट है, देखिए एक होता है कि जब प्रॉफिट में हम लोग होते हैं ना तो बने रहते हैं उसके अंदर, सॉरी जब हम लोग प्रॉफिट में आते हैं ना तो निकल जाते हैं। मतलब बहुत बार ऐसा होगा कि वन इज टू वन भी अगर आपको अचीव हो गया ना तो आपको लगेगा कि बहुत बड़ा काम लोगों ने कर लिया। One is to one point five अगर आपने कर लिया तो आपको लगेगा कि अरे बाप रे, ये तो क्या ही हो गया हमसे, मिरेकल है। कहीं गलती से हमने टू ले लिया अब आप होल्ड नहीं कर पाओगे ट्रेड को, आप निकल जाओगे बाहर। इसके बाद में बात आती है लॉस की। अच्छा, लॉस में क्या होता है पता है? पहले सौ रुपये का लॉस, सौ क्यों, पहले तो पचास का होगा ना, पहले पचास का लॉस में कोई नहीं, अभी ये वापस आएगा, अभी वापस देखना, अभी हमारे एंट्री पॉइंट पर आएगा। हंड्रेड आ गया, मतलब हंड्रेड का लॉस हो गया, अभी आएगा, अभी अभी एंट्री पॉइंट पर आएगा वापस। ये देखते देखते वन फिफ्टी का हो गया, नहीं अंदर से आवाज़ आ रही है, अभी ये वापस आएगा, हमारा लॉस नहीं हो सकता, नहीं होगा। रिस्क कैपेसिटी आपकी हंड्रेड रुपीज़ ही है, अचानक से देख रहे हैं साढ़े तीन सौ का लॉस हो गया, एक स्पाइक है फटाक से साढ़े तीन सौ का लॉस, बाप रे बाप। होल्ड कर रहे हैं, होल्ड कर रहे हैं, होल्ड कर रहे हैं, इसको देख रहे हैं कितना, सात सौ का लॉस। उसके बाद में आपका लॉस जो है वन के प्लस हो गया। ये समझ में ये क्या हो रहा है, ये हम क्यों बता रहे हैं, ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है। जब हम लोग ट्रेड भी कर रहे होते हैं ना, तो अपने नुकसान को बढ़ाते हैं, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे। क्या सोच करके कि अभी ये वापस आएगा, अभी ये वापस आएगा, अभी वापस आएगा। और जब प्रॉफिट होता है ना, तो क्योंकि हम प्रॉफिट में आ गए हैं, निकल जाते हैं, निकल जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमने लॉसेस से ज़्यादा बड़े-बड़े प्रॉफिट से ज़्यादा हमने बड़े-बड़े लॉस देख रखे हैं। छोटे से भी प्रॉफिट में आ गए तो लगता है कि ये इसको हम बुक कर लेते हैं, नहीं तो फिर हमारा वापस ही लॉस हो जाएगा। अपने लॉस को जितनी जल्दी से जल्दी हो सके काटो, प्रॉफिट को जितना हो सके इंक्रीज करो। फिर से वही बात, हम ये सारी चीज़ें आपसे क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हो सकता है जब आप इंडिविजुअली अकेले बैठ करके ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो ये सारी चीज़ें आपके मन में आती हों और हंड्रेड एंड वन परसेंट आती होंगी और यही हरकत होती होगी। नाइन्टी परसेंट के साथ यही प्रॉब्लम होती है, लॉस को बढ़ाना है, बढ़ाना है, बढ़ाना है, प्रॉफिट को कम कर लेना है। अब क्योंकि अभी हम आपसे ये डिस्कस कर रहे हैं ना, तो आपको, आपको ये लगेगा कि ये, ये सिर्फ आपके साथ नहीं है, ये एक्चुअली जनरल प्रॉब्लम है। और अगर ये जनरल प्रॉब्लम है तो फिर ये सही भी तो हो सकती है ना, ये ठीक हो सकती है, सिर्फ करने भर की देर होती है। हम और शिव जी जब साथ में काम करने बैठते हैं तो पता है शिव जी ने एक चीज हमको सिखाई थी कि जैसे ही मार्केट आपकी यहां पर आ जाए, ये मेरा बिल्कुल लॉस है, यही मेरा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। अच्छा, हमें क्या लगता है ना, मार्केट अभी यहाँ से ही यहाँ पर आई है, अभी देखना ये यहाँ से विक बना करके मार्केट सीधे ऊपर चली जाएगी। और कई बार होता है कि यहाँ मेरा स्टॉप लॉस है, मार्केट ने स्टॉप लॉस लिया और लेकर के सीधे ये ऊपर चली गई। अब पता है हमको क्या लगता है, गलती से मतलब बेकार निकल गए, नहीं निकले होते तो हम प्रॉफिट में बैठे होते, अच्छे खासे प्रॉफिट में होते। एक्चुअली नहीं लेना है हमको प्रॉफिट, ये अवैध प्रॉफिट है, मेरे लिए इस प्रॉफिट का कोई मतलब नहीं है। अगर ये प्रॉफिट हमने किया ना, अगर ये वाला प्रॉफिट हमसे हुआ है तो गलती से हुआ है, फ्यूचर में हमें बड़े-बड़े लॉस इस छोटे से प्रॉफिट की वजह से होने वाले हैं। इस चीज को बिल्कुल मत करना। कोई दवाई नहीं है इसकी कि हम आपको कोई ट्रिक बता दें, कोई इसका, इसका कोई मैजिक बता दें, कोई मैजिक नहीं है इसका।
कोई ट्रिक नहीं है, आप ही को करना पड़ेगा। अगर आपने 100.55 पर अपना स्टॉप लॉस लगाया है, जाने दो प्राइस को, ये 100.55 पर आपका स्टॉप लॉस लगा है और इसके नीचे जो प्राइस चल रहा है आपका 100.50, प्राइस आपका 100.50 तो बहुत दूर की बात है, प्राइस आपका 100.54 भी नहीं होना चाहिए। 100.55 पर कट, कट मतलब कट लगा दिया हमने स्टॉप लॉस, वो कट हो गया। भले ही प्राइस आपका स्टॉप लॉस लेकर के सीधे ऊपर चला जाए, हमें उससे मतलब नहीं है। मेरे काम का अब ये प्रॉफिट नहीं रहा। इतना सा काम करना, बड़े बड़े लॉसेस को धीरे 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 इंक्रीज करना मत करो, स्टॉप लॉस लगाओ निकल जाओ। और जो टारगेट आप लगाओ, एक्चुअली मार्केट स्टार्ट होने से पहले हम जो अपना टारगेट लगाते हैं ना, बाद में उस टारगेट को कम कर लेते हैं। और मार्केट में एंट्री लेने से पहले हम जो अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं ना, उस स्टॉप लॉस को इंक्रीज करते चले जाते हैं। और होना क्या चाहिए, जो एसएल लगा लिया, जो टारगेट लगा लिया, अब वो फिक्स्ड। क्योंकि स्टॉप लॉस और टारगेट लगाने से पहले हमने एक ट्रेड को पूरी तरह से एनालाइज किया, उसकी एनालिसिस की, रीडिंग की, अपनी कैलकुलेशंस निकाली, तब जाकर के कहीं हमें कोई अच्छा स्टॉप लॉस मिला तो हमने लगाया है, या कहीं हमें टारगेट मिला तो फिर हमने वो टारगेट लगाया। और इसके बाद में जब हम लोग अपने टारगेट को रिवाइज करते हैं या अपने एसएल्स को रिवाइज करते हैं ना, तो इसका मतलब ये होता है कि ट्रेड में एंट्री से करने से पहले हमारी जितनी भी रीडिंग थी वो सारी की सारी मिट्टी में मिल गई, सब में आग लग गई। और ऐसा किसी बाहर वाले ने नहीं किया, ऐसा हमने ही किया है। और यहीं से फिर हम कमजोर होते चले जाते हैं, क्योंकि हमको हमारी रीडिंग के ऊपर ही बिलीव नहीं है। हमें दिखा सौ रुपए का प्रॉफिट, भाई हम बुक कर लें, क्योंकि प्रॉफिट दिखता ही कहाँ है लोगों को, थोड़ा सा दिखा है बुक कर लो। अभी हमने आपको ये चीज़ बताई है, धीरे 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 करके प्रैक्टिस करो, सभी लोग प्रैक्टिस। आपने लगा रखा है ना one is to three, one is to three मिलेगा हम तभी बुक करेंगे, वरना हम अपना स्टॉप लॉस दे देंगे। और ये तय बात है। अगर आपने अपने वन इज टू थ्री या आप मान के चलिए आप बहुत बड़ा नहीं वन इज टू टू ही लेकर के चल रहे हो ना, लेकिन आपने प्री डिफाइंड किया हुआ वन इज टू टू, तो फिर आप वन इज टू टू लोगे ही लोगे, वन इज टू टू ही लोगे, one is to one point one nine नहीं लोगे। हमें एक पैसे का भी कुछ नहीं करना है, एक पैसे का भी मोह नहीं, हमें पूरा वन इज टू चाहिए, अदरवाइज हमारा ऐसा ले जाओ। वरना ये नहीं होना चाहिए कि हमारा देखिए टारगेट तो ये वाला पॉइंट था, जैसे ये हमारा टारगेट था, ये मेरी एंट्री थी और ये मेरा स्टॉप लॉस था, ठीक है। प्राइस हमारा यहाँ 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 इस जगह तक गया और यहाँ से सीधे नीचे गया, स्टॉप लॉस ले लिया। रिग्रेट नहीं करना है, अरे यहीं पर बुक कर लेते, क्या पता था यहीं पर बुक कर लेते, मालूम नहीं होता तो फिर तो हम यहाँ पर ही निकल जाते, इसी जगह पर हम निकल जाते, क्या करना, ऐसे चला गया चला गया चला गया, किसी को मालूम थोड़ी ना है कि क्या होने वाला है। तो इसमें ये जो रिग्रेट करने वाली एक एक सिचुएशन आती ना कि हम पहले ही निकल जाते, ये सब ये सब ये सब नहीं करना होता है। एक्चुअली ये जो हम लोग बैठ करके ट्रेड खत्म हो जाने के बाद में मन उदास करके बैठते हैं ना, कल होने वाले लॉस का यही एक रीजन होता है। ये सिर्फ लेक्चर है, कुछ कुछ हो सकता है कुछ लोगों को ये बातें मतलब की लगती हों और कुछ लोगों को हो सकता है बातें मतलब की ना लगे, लेकिन यही वो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिस वजह से हम लोग लॉस करते हैं, बड़ा-बड़ा लॉस करते हैं। और ये ऐसा नहीं कि आज हमने आपको बता दिया फिर मंडे से फिर आप बैठ के प्रॉफिट के लिए आप देख लेना, ये सारी चीज़ें मालूम होने के बावजूद भी आप बड़ा प्रॉफिट होल्ड नहीं कर पाओगे। बड़ा छोड़ दो, आप छोटा प्रॉफिट होल्ड नहीं कर पाओगे। सौ डेढ़ सौ का प्रॉफिट बुक कर लें क्या? चलो सारे रूल्स रेगुलेशंस हम नेक्स्ट ट्रेड में फॉलो कर लेंगे, अभी इतने रुपए लेकर के निकल जाते हैं। एक्चुअली ये सब नहीं करना। ट्रीट लाइक अ मशीन, अपने आप को एक मशीन की तरह ट्रीट करो। लाइव मार्केट में कोई एक्सपेरिमेंट मत करना, कोई एक्सपेरिमेंट नहीं। एक बार जो बुक कर दिया तो बुक कर लिया, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट, बीच में निकलने की कोई जगह नहीं। और ऐसा हमने एक नहीं बीस बीस वीडियो में बता रखा है, बीसों वीडियो में बताया हुआ है ये काम करना। अभी जो हमने स्ट्रेटजी बताई, कितने सारे एग्जाम्पल हमने आपको दिए, उन स्ट्रेटजीज का प्रैक्टिस आप करोगे। अभी ये जो साइकोलॉजिकल पार्ट है ये बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को फॉलो करो। आगे चल कर के एक पूरी हम क्लास लेंगे आप लोगों की, जब हम लोग रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के ऊपर डिस्कशन करेंगे और ये सारी चीज़ें इंक्लूड करेंगे उसके अंदर। ये प्रॉफिट्स तो इंक्रीज, प्रॉफिट्स तो हम कम बुक करते हैं बट लॉसेस को इंक्रीज करते चले जाते हैं, ठीक है ना। दो चीज़ें हमने आपको बताई हैं और ये जो स्ट्रेटजी बताई इसको तो भयंकर जम के प्रैक्टिस करो और इसके स्क्रीनशॉट्स आप हमें लाइव मार्केट में बना बना करके शेयर करोगे, जितने ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा। एक मार्केट स्टार्ट होने से पहले और दूसरा मार्केट क्लोज होने के बाद दो स्क्रीनशॉट सभी लोगों के पास एक चार्ट से वापस आने चाहिए और दिन में करीब दो से तीन चार्ट, दो से तीन स्टॉक्स के चार्ट्स में शेयर कर देना, है ना। ये काम करो। बाकी हम लोग देख लेते हैं ओपी का क्या हालचाल है। ओपी भी गिर ही रहा है, जो टारगेट अभी हम लोगों ने बोला ना, जो हम लोगों ने डिसाइड किया है फिफ्टीन पर आ जाओ, यहाँ तक आएगा ये, हमें ऐसा लग रहा है कि यहाँ तक आएगा ये फर्स्ट टारगेट और ये सेकंड टारगेट, देखना मज़ा आ जाएगा, ठीक है। इन ओपी यूएसडीटी को देखो, जो स्ट्रेटजी अभी हमने बताया उस स्ट्रेटजी की प्रैक्टिस करो और ये जो साइकोलॉजिकल पार्ट अभी हमने बताया ना, इसको, इसका अभ्यास करो, इसके अलावा और कुछ नहीं। प्रकाश मैं कन्वर्ट करिए।
हाँ यूपीएल देखिए सर। हम्म, उसमें होल्डिंग है मेरे six seven six double eight.
UPL के अंदर होल्डिंग है,